बहुत सारे लोग ऐसा कह रहे हैं कि धन 13 मनाया जाएगा 23 तारिक को और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि 22 तारिक को मनाया जाएगा देखिए जो त्रियोदिशी तिथी है वो 22 तारिक को शाम को 6 बच करके 2 मिनट पे शुरू हो रही है त्रियोदिशी तिथी 22 तारीख को शाम को 6 बच के 2 मिनट पे शुरू हो रही है और ये 23 तारीख को शाम को 6 बजे समाप्त हो जाएगी अब इसमें एक समझने वाली बात आपके लिए ये है कि धनतेरस पर जो पूजा होती है या जो खरीदारी होती है वो होती है प्रदोशकाल में और प्रदोशकाल जो है वो आपको ज़ादा सही मिलेगा 22 तारीख को शाम को क्योंकि 23 तारीख को शाम को प्रदोशकाल लगभग 6 बजे तक समाप्त हो चुका होगा इसलिए जो पूजा शाम को चुकी की जाती है पूजा ऐसे समय की जाती है जब रात्री धन्तेरस की हो और प्रदोशकाल धन्तेरस का हो ये दोनों ही संयोग आपको 22 तारीख को मिल रहे हैं इसलिए 22 तारीख को धन्तेरस मनाना ज़ादा सही होगा जो लोग उदया तिथी का सिध्धान्त मानते हैं कि सूरियोदय किस तिथी में उदय हो रहा है हम उसके हिसाब से मनाएंगे वो 23 तारिक को मनाना चाहें तो मनाएं लेकिन तकनीकी रूप से टेकनिकली जो पूजा होगी धनतेरस की या धनतेरस पर जो काम किये जाएंगे वो 22 तारिक को ही किये जाएंगे शाम को 6 बच के 2 मिनट के बाद में इसलिए हर हिसाब से और अगर हम द्रिक पंचांग की बात करें तो उसके हिसाब से भी 22 तारिक को धनतेरस मनाना जादा बेहतर होगा धन तेरस बाइस तारीक की शाम को मनाईए